अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं Egg curry. तो ये थोड़ा डिफरेंट स्टाइल की Egg curry है। अगर आपके घर में कोई अचानक मेहमान आ जाए या कुछ समझ में ना आ रहा हो क्या बनाना है तो उस वक्त आप इसको बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए इसको बनाना देख लेते हैं। इसके लिए हमने लिया है यहाँ पर सरसों का तेल, आप रिफाइंड भी ले सकते हैं, और इसको अच्छे से गर्म कर लिया और एक बड़ा प्याज लेके बारीक बारीक चॉप कर लिया उसको। अब हम तेल में इसको फ्राई कर लेंगे। इसे हमें ट्रांसपेरेंट होने तक पकाना है, बल्कि थोड़ा सा पिंक हो जाए, बहुत थोड़ा सा, ज़्यादा हमें इसे लाल नहीं करना है। तो बस इसको हम फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए इसका कलर पिंक हो चुका है। बस हमें इतना ही चाहिए। तो इसको हम थोड़ा सा और चला लेते हैं। अब यहाँ पे हम डालेंगे कुछ मसाले, जिसमें हमने लिया है एक टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून लिया है हमने हल्दी पाउडर और हाफ़ टी स्पून लिया है लाल मिर्च पाउडर। तो इन मसालों को हम पहले इसी तेल में फ्राई कर लेंगे और इसके बाद फिर इसमें थोड़ा सा बिल्कुल एक टीस्पून पानी डालकर भूनते जाएंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको भूनिएगा ताकि मसाले नीचे से चिपके नहीं। यहाँ पे हमने डाला है हाफ़ टी स्पून नमक। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखिएगा। तो नमक हम पहले थोड़ा सा कम ही डालेंगे, अगर हमें कम लगेगा तो बाद में हम और डाल लेंगे। और फिर थोड़ा सा पानी डाल के हम इसको भूनेंगे। बस एक एक टीस्पून पानी डाल के इसको हम भूनते जाएंगे। एक से दो मिनट में मसाला हमारा तैयार हो जाता है। तो बस दो टेबल स्पून पानी डाल के इसको हम कवर कर देंगे ताकि इसकी प्याज थोड़ी सी गल जाए। तो ये देखिए दो मिनट हो चुका है। अब इसको हम चला लेते हैं। और ये प्रोसीजर आप थोड़ी थी थोड़ी स्लो गैस पे ही करिएगा। अब हमने यहाँ पे हाफ़ टी स्पून गरम मसाला और half teaspoon Kashmiri red chilli powder डाला है, थोड़ा रंगत के लिए। इसको आप चाहें तो शुरुआत में भी डाल सकते थे। और इसको भी डालकर हम अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पर हमने लिया है एक कप क्रीम। तो ये नॉर्मल घर के दूध की निकली हुई मलाई है, आप चाहें तो बाहर की क्रीम भी ले सकते हैं, बट क्रीम मलाई आसानी से मिल जाती है तो हमने वही डाल दी है। तो इसको हम मिक्स कर देंगे इसमें अच्छे से। ये ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनती है और बहुत जल्दी बन के तैयार होती है। देखिए यहाँ पे हमने हरी मिर्च डाल दी है, दो से तीन हरी मिर्च है, इसको हमने बीच से दो दो टुकड़ों में कट कर लिया था और इसको दो मिनट के लिए कवर कर दिया था। तो ये देखिए सारा तेल इस पर ऊज़ आउट हो चुका है, जो क्रीम का जो घी था वो भी निकल गया है। तो अब हमने इसको अच्छे से भून लिया है। तो इस जगह पे अब हम इसमें नमक चख लेंगे और अगर कम लगेगा तो थोड़ा सा डाल देंगे। तो मेरा थोड़ा कम था तो हमने डाल दिया है। इस तरह से डालकर हम इसको भून लेंगे। ये ग्रेवी बहुत जल्दी बन के तैयार होती है। अचानक मेहमान आ जाएं या आपको कुछ समझ ना आ रहा हो तब आप इसे बनाएं तो ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो बस इसको अच्छे से हम भून लेंगे। आपको इतनी ही थिक ग्रेवी रखनी हो तो आप इतनी ही रखिएगा, और अगर आप थोड़ी सी लिक्विड ही करनी हो तो यहाँ पे आप पानी थोड़ा सा डाल सकते हैं। तो अब हम लेंगे अंडे, दो से तीन अंडे हमने लिए हैं और इसको बहुत धीरे से एक एक साइड पे हम डालते जाएंगे और इसके ऊपर थोड़ी सी चिली फ्लेक्स स्प्रिंकल कर देंगे। इससे थोड़ा सा ये देखने में और प्रेजेंटेबल लगेगा।
आप चाहें तो डालें, ना चाहें तो ना डालें, ये ऑप्शनल है। और बस इसको दो मिनट के लिए हम कवर कर देंगे। तो ये देखिए हमारी Egg curry बन के तैयार हो गई है। तो ये रेसिपी दस मिनट में बन के तैयार हो जाती है। तो बस इसके ऊपर सब हम धनिया पत्ती गार्निश कर देंगे। तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ उसे लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलती हूँ, इंशाअल्लाह अगली रेसिपी में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।